नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं general knowledge के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में कागज उद्योग का प्रथम सफल कारखाना अठारह सौ उनासी ईस्वी में निम्न में से किस स्थान पर लगाया गया था? ऑप्शन हैं आपके कानपुर, बालीगंज, श्रीरामपुर और लखनऊ। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी लखनऊ। जी हाँ दोस्तों, भारत में कागज उद्योग का प्रथम सफल कारखाना 1879 में लगाया गया था और ये कहाँ लगाया गया था? लखनऊ में लगाया गया था। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर टू ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत में प्रथम सूती कपड़े का कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? क्वेश्चन नंबर टू है, भारत में प्रथम सूती कपड़े का कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? भारत में प्रथम सूती कपड़े का कारखाना कहाँ पर स्थापित हुआ था? तो क्वेश्चन नंबर टू के ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भारतीय रेल को कितने क्षेत्रों में विभक्त किया गया है? भारतीय रेल को कितने क्षेत्रों में विभक्त किया गया है? ऑप्शन हैं आपके ऑप्शन ए सोलह, ऑप्शन बी बारह, ऑप्शन सी पंद्रह एंड ऑप्शन डी होगा आपका इक्कीस। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए सोलह। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो ऑप्शन है आपके अठारह सौ इकसठ ईस्वी में, ऑप्शन बी अठारह सौ छियासी ईस्वी में, ऑप्शन सी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में एंड ऑप्शन डी होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा ऑप्शन सी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। भारत में पहली बार जनगणना हुई थी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के बड़े देशों में भारत का कौन सा स्थान है? तो ऑप्शन है आपका दूसरा स्थान, ऑप्शन बी तीसरा स्थान, ऑप्शन सी पहला स्थान या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए दूसरा स्थान, मतलब द्वितीय स्थान है भारत का। जनसंख्या दृष्टि से विश्व में भारत सबसे बड़ा दूसरा देश है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से या हमारे Telegram channel ShivaOnlineClasses से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत का सर्वाधिक नगरीकरण वाला राज्य है। भारत का सर्वाधिक नगरीकरण वाला राज्य कौन सा है? तो ऑप्शन है आपके option A Goa, option B Maharashtra, option C है आपका दोस्तों गुजरात एंड ऑप्शन डी होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा आपका option A Goa. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत के किस राज्य में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है? भारत के किस राज्य में महिलाओं की संख्या पुरुषों से अधिक है? Option A Karnataka, option B Tamil Nadu, option C Bihar and option D है हमारा केरल। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है हमारा option D Kerala. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो ऑप्शन हैं आपके option A Himachal Pradesh, option B Sikkim, option C है आपका अरुणाचल प्रदेश एंड ऑप्शन डी होगा आपका मेघालय। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा option C Arunachal Pradesh. Next question है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति है। ऑप्शन है आपके option A Gond, option B Bhil, option C Santhal and option D होगा दोस्तों आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए गोंड। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति गोंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर दस, भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि कौन सी है? भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि है। तो ऑप्शन है आपके option A Brahmi, option B Kharosthi, option C है आपका दोस्तों प्राकृत और ऑप्शन डी होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए ब्राह्मी। भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि ब्राह्मी लिपि है। तो ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।